बृहत् सामा तथा सामना गायत्री छंद सामहम मासा नाम मार्गशीर्षो अहम तु नाम कुसुमाकरा। अर्थात मैं सामों में बृहत साम, छंदों में गायत्री, मासों में मार्गशीर्ष और ऋतुओं में वसंत हूँ। इस श्लोक के माध्यम से श्री कृष्ण ने स्वयं को मार्गशीर्ष मास बताया है। कहते हैं इस महीने में जप, तप और ध्यान से हर बिगड़े हुए काम बन जाते हैं। इस महीने में कान्हा के मंत्रों का जाप करने मात्र से समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। सतयुग में देवों ने मार्गशीर्ष की प्रथम तिथि को ही वर्ष प्रारंभ किया। तो इस प्रकार मार्गशीर्ष मास का ये वर्णन शास्त्रों में प्राप्त होता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ साल 2024 में मार्गशीर्ष मास कब प्रारंभ हो रहा है और कब समाप्त हो रहा है। मार्गशीर्ष मास क्या इसके नियम हैं, क्या इसका महत्व है, हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, संपूर्ण जानकारियां इसी एक वीडियो में आपको प्राप्त हो जाएगी। तो वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिए। मार्गशीर्ष का महीना इस बार 16 नवंबर 2024 से शुरू हो रहा है, जो कि 15 दिसंबर 2024 तक चलेगा। इसके बाद पौष माह की शुरुआत हो जाएगी। इस साल मार्गशीर्ष माह के पहले ही दिन वृश्चिक संक्रांति भी है। इस दिन सूर्य वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि मार्गशीर्ष माह में हमें क्या करना चाहिए। मार्गशीर्ष मास में विष्णु सहस्त्रनाम का जप, भगवत गीता और गजेंद्र मोक्ष का पाठ जरूर करें। इससे पितरों को मोक्ष मिलता है, साथ ही आपके जीवन में भी हर प्रकार के सुख का वास होता है। दूसरा, मार्गशीर्ष के महीने में शंख को बहुत ही पूजनीय माना गया है। मार्गशीर्ष मास में शंख में पवित्र नदी का जल भरें और फिर इसे पूजा के स्थान पर रखें। शंख को भगवान के ऊपर से मंत्र जाप करते हुए घुमाएं और इसके बाद शंख में भरा हुआ जल घर के कोने-कोने में छिड़क दें। मार्गशीर्ष मास में शंख पूजा से घर में सुख समृद्धि आती है, हर प्रकार की नकारात्मकता का नाश होता है। तीसरा, मार्गशीर्ष मास में संतान प्राप्ति और सुखी जीवन के लिए आपको भगवान श्री कृष्ण की सुबह और शाम दोनों ही समय उपासना जरूर करनी चाहिए। जो भी दंपति संतान सुख की इच्छा रखते हैं मार्गशीर्ष मास से, उन्हें संतान गोपाल मंत्र का जाप शुरू करना चाहिए। अगर ज्यादा दिनों तक ना कर सके तो कम से कम मार्गशीर्ष मास का संकल्प लेकर प्रथम दिवस से आखिरी दिनों तक ज्यादा से ज्यादा संख्या में संतान गोपाल मंत्र का जाप करें। अवश्य में भी आपके घर उत्तम संतान की प्राप्ति आपको होगी। भगवान श्री कृष्ण की कृपा जरूर मिलेगी।
दोस्तों, चौथा कार्य, मार्गशीर्ष मास में अगर किसी की कुंडली में चंद्र दोष है तो चंद्रमा संबंधी उपाय करने से आपको छुटकारा मिल सकता है। मार्गशीर्ष मास में आप सोमवार के सोमवार चंद्रोदय के समय चंद्रमा को अर्घ जरूर दें और चंद्र मंत्र का जप करें। ओम सोम सोमाय नमः इस मंत्र का जप कर सकते हैं आप, या चंद्रमा को ध्यान में रखते हुए उनके अन्य मंत्रों का जप कर सकते हैं आप। इससे आपको चंद्र दोषों में जो जिसकी वजह से बहुत तरह की जीवन में परेशानियां होती है, राहत महसूस होगी। अब मार्गशीर्ष मास में आपको जो नियम है वो क्या मानने चाहिए? देखिए, सभी लोग तो अघन स्नान मतलब मार्गशीर्ष मास को देखिए हम अघन अग्रायण मास भी कहते हैं, तो आप स्नान अगर नहीं कर सकते हैं तो कम से कम इन नियमों का पालन कीजिए। देखिए, मार्गशीर्ष मास में सात्विक भोजन कीजिए, तामसिक भोजन नहीं कीजिए। मार्गशीर्ष मास में किसी से भी वाद विवाद से, कड़वे वचन से आपको दूर रहना है। घर में भी हमेशा सकारात्मकता का माहौल रखें। मार्गशीर्ष मास में देखिए सर्दी का मौसम होता है, तो ऐसे में ठंडी चीजों का आप त्याग करें। आ, ऐसे मास में देखिए जो भी मसालों में ठंडी, जैसे जीरा ठंडा होता है, सब्जियों में जो ठंडी सब्जियां हैं जैसे दही है, इन चीजों का सेवन आपको नहीं करना चाहिए। तो मार्गशीर्ष मास के ये कुछ ऐसे बहुत सरल नियम है जो हर व्यक्ति के लिए मैंने इस वीडियो में शेयर किया है, जरूर अपनाइए। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं, ऐसी जानकारी आपको भी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय श्री कृष्ण, जय श्री राधे।